नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है जब कभी हम अपना amplifier बनाते हैं, जैसे कि 200 वाट, 500 वाट, 1000 वाट या 2000 या 5000 वाट, तो वहाँ पर जो है ना 5 वाट का Resistance यूज होता है। तो वहाँ पर ना बहुत भाइयों को दिक्कत ये होती है कि अब जैसे कि इसमें ये Resistance लगा हुआ है हमारा ई तैंतीस, ई तैंतीस ओम और ये हो गया हमारा 5 वाट। तो यहाँ पर अब जो दिक्कत आ जाती है, अब जैसे कि आपको लेने जाना है ये Resistance, लेकिन मार्केट में आपको ये Resistance मिलता ही नहीं है, तो आप वहाँ पर कौन-कौन सा Resistance को लगा सकते हो? क्योंकि देखिए ज़रूरी नहीं है कि आप कौन सा Resistance मार्केट में लेने जा रहे हो वो आपको मिले, आपको उससे ज़्यादा वैल्यू का भी मिल सकता है, उससे कम वैल्यू का भी मिल सकता है। तो वहाँ पर जो है आपको खुद देखना होता है कि उस सर्किट के अंदर वो Resistance चलेगा या नहीं चलेगा। तो यहाँ पर ही मैं आज आपको दोस्तों मैंने वीडियो इसलिए बनाया है कि आपको ये पता लग सके कि जब आपको ये Resistance इस वैल्यू का नहीं मिल रहा है तो आप कौन-कौन से वैल्यू का Resistance लगा सकते हैं। तो देखिए, अब देखिए जब भी हम amplifier बनाते हैं पेयर के अंदर तो वहाँ पर इस Resistance का यूज जरूर होता है। 5 वाट का Resistance ये लगाना ही पड़ता है, तभी हमारा जो amplifier है वो चलेगा। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, बात आ जाती है वैल्यू के ऊपर कि वैल्यू हमें कभी-कभी नहीं मिल पाती है। तो देखिए इस तरीके से ये ड्राइवर बोर्ड भी हम जब बनाते हैं तो यहाँ पर भी हमें जब हम अपना ट्रांजिस्टर का पेयर बनाएंगे उसको लगाने के लिए, तो वहाँ पर भी हमें Resistance का जरूरत पड़ेगा। तो Resistance आप कौन-कौन सी यूज कर सकते हैं, अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ई तैंतीस, तो इस तरीके से देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आप कौन-कौन सा Resistance जो है लगा सकते हैं, क्योंकि आने वाले टाइम में अगर आपको कोई वीडियो देखने की ज़रूरत ना हो, आप सीधा जो मार्केट में वो Resistance जो है ले सके जाके। तो देखिए सबसे पहले जो Resistance यूज होता है वो होता है जीरो पॉइंट बाईस, जीरो पॉइंट बाईस का Resistance यूज होता है हमारा 5 वाट में। देखिए एक तो ये Resistance यूज हो जाता है यहाँ पर, एक होता है हमारा जीरो पॉइंट तैंतीस, ये भी हमारा 5 वाट के अंदर यूज होगा। अब देखिए जब आपको ज़्यादा वैल्यू की Resistance पता लग जाती है तो उससे ये होता है कि आप जो है किसी भी शॉप पे या किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पे कोई सी भी Resistance लगा सकते हो, क्योंकि उसमें जो है आपको जो ना इसके अंदर चूज करने के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं। लेकिन जब हमारे पास ऑप्शन नहीं होता ना तो हमें जो वही चीज़ ढूंढने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो अब यहाँ पर मैं आपको इतने सारे ऑप्शन बता दूंगा, आप कोई सी भी Resistance को लगा सकते हैं और amplifier भी एकदम बढ़िया वर्क करेगा। ये देखिए अब इसमें लगा सकते हैं हम जीरो पॉइंट सैंतालीस, ये तीन Resistance हम इसके अंदर लगा सकते हैं। 22 भी लगा सकते हैं, 33 भी लगा सकते हैं, 47 भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर दिक्कत ये आ जाती है कि जब आप मार्केट में Resistance लेने जाते हैं तो यहाँ पर देखिए जीरो नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है ई। अब यहाँ पर कौन सा Resistance लगा सकते हैं, देखिए ये तीन तो लगा ही सकते हैं, और अगर यहाँ पर ई लिखा हुआ है फिर ई के बाद लिखा होगा 22, ये Resistance भी आप लगा सकते हैं। फिर यहाँ पर ई लिखा हुआ है, फिर यहाँ पर लिखा हुआ है तैंतीस, ये भी Resistance आप लगा सकते हैं। फिर यहाँ पर ई लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है सैंतालीस, यहाँ पर भी आप लगा सकते हैं। तो आपने देखा आपको कितनी सारी Resistance पता लग गई। तो यहाँ पर अब आपके पास चॉइस हो गई ज़्यादा, तो इससे क्या है, आप अपना कोई सा भी amplifier को आप जो है बना सकते हो और आपको मार्केट में ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपके पास ऑप्शन हो गए बहुत सारे। अब आपको जो सा Resistance मिलेगा वो आप लगा दोगे। तो दोस्तों मेरा ये जानकारी आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।